साथियों, आप सभी का इस क्लास में स्वागत है। आज हम ग्रामीण समाजशास्त्र से जुड़ी हुई कुछ प्रमुख अवधारणाओं पे चर्चा करेंगे, जो छोटी-छोटी अवधारणाएं हैं, जैसे कि लोक संस्कृति या folk culture, ग्रामीण गुट या गुटबंदी, Prabhu jati या प्रबल जाति, पश्चिमीकरण, लौकिकीकरण। इन पे डिटेल से मैं अलग से क्लास बना चुका हूं। तो आज हम पहले चर्चा करते हैं लोक संस्कृति। जैसा कि नाम से पता चलता है, लोक संस्कृति या folk culture यानी लोगों की, सामान्य जनता की संस्कृति। तो इस अवधारणा का सर्वप्रथम प्रतिपादन था वो रेडफील्ड द्वारा किया गया था, और साथ में एक सामाजिक विचारक का नाम और जुड़ा हुआ है, जॉर्ज एम फोस्टर। तो दोनों ने ये अवधारणा प्रतिपादित की है, लेकिन विस्तृत रूप से इसका जो प्रयोग है वो रेडफील्ड द्वारा किया गया है। रेडफील्ड ने अपनी पुस्तक पीजेंट सोसाइटी एंड कल्चर में इस संस्कृति को कृषक संस्कृति का नाम दिया था, और वो अक्सर लोक संस्कृति और कृषक संस्कृति दोनों को पर्यायवाची के रूप में वर्णित करते हैं। पहले उन्होंने कृषक संस्कृति ही कहा था, बाद में उन्होंने थोड़ा सा अंतर करके इसे लोक संस्कृति का नाम दिया। तो लोक संस्कृति की परिभाषा क्या दी है? देखो, जब प्रश्न आता है सबसे महत्वपूर्ण उस विचारक की परिभाषा होती है जिसने उस अवधारणा को प्रतिपादित किया है, और डायरेक्ट इनडायरेक्ट उसी में से प्रश्न पूछे जाते हैं। लोक संस्कृति को रेडफील्ड ने कैसे परिभाषित किया है कि एक ऐसा समाज है जिसमें नगरीय समाज से विपरीत प्रकार की विशेषताएं पाई जाती है। रेडफील्ड ने एक ही भाषा में एक ही लाइन के अंदर इसको परिभाषित कर दिया कि यह नगरीय समाज या अभिजात वर्ग या कुलीन वर्ग की जो संस्कृति है उसके विपरीत जो संस्कृति है उसको हम लोक संस्कृति कह सकते हैं। जैसे कि इसका आकार छोटा होता है, अकेलापन है, अशिक्षित समूह की ये अवधारणा है, इनमें समूह दृढ़ता की भावना प्रबल होती है, रूढ़िवादी प्रथाएं अधिक होती है, कानून का अभाव होता है, परंपरागत व्यवहार किया जाता है। इस प्रकार की विशेषताएं हैं वो प्रमुख रूप से पाई जाती है। इनके अलावा इनका स्वरूप है वो स्थानीय होता है, ये अलिखित होती है, इनमें मौखिकता होती है यानी लिखित रूप में कहीं भी नहीं पाई जाती है, आदि इसके गुण होते हैं। तो ये इनकी परिभाषा है। तो अगर हम परिभाषा को एक लाइन में कहेंगे तो ये सामान्य जनता की, कृषक समाज की संस्कृति है, या जो लघु समुदाय है उनमें जो पाई जाने वाली संस्कृति है उस संस्कृति को रेडफील्ड ने, रॉबर्ट रेडफील्ड ने क्या कहा है? लोक संस्कृति कहा है। इस अवधारणा को प्रस्तुत करने से पहले रेडफील्ड ने H S Mann, Tönnies, Emile Durkheim आदि का अध्ययन किया और इनसे प्रभावित होकर इस अवधारणा को प्रतिपादित किया है। तो कई बार प्रश्न भी आ जाता है कि किससे प्रभावित होकर रेडफील्ड ने लोक संस्कृति की अवधारणा प्रस्तुत की, तो इन तीनों का नाम आएगा और चौथा कोई ऑप्शन में और आएगा अगर प्रश्न इस प्रकार का आएगा तो। इसके अलावा हमने फोस्टर की भी बात की थी। फोस्टर ने भी लोक संस्कृति की चर्चा है वो की है। लोक संस्कृति को परिभाषित करते हुए फोस्टर ने लिखा है कि लोक संस्कृति को जीवन के सामान्य तरीके के रूप में देखा जा सकता है। लोक संस्कृति को जीवन के सामान्य तरीके के रूप में देखा जा सकता है जो एक क्षेत्र विशेष के लोगों की विशेषताओं के रूप में है, यानी एक क्षेत्र विशेष की लोगों की जो विशेषताएं हैं उनको ही उन्होंने लोक संस्कृति कहा है। यह उन लोगों का संगठित समूह है जिनकी एक लोक संस्कृति होता है। तो लोक संस्कृति और कुछ नहीं है, स्थानीय स्तर पर जो ग्रामीण लोग हैं, जो लघु समुदाय हैं, जो छोटे-छोटे क्षेत्र है जिनका दायरा कोई बहुत बड़ा नहीं होता है, एक लोक संस्कृति हो सकता है कि कुछ ही क्षेत्रों तक या कुछ ही किलोमीटर तक सीमित हो। डॉक्टर संपूर्णानंद ने क्या कहा कि लोक संस्कृति वह जितनी जागती चीज है जिसके द्वारा लोक की आत्मा बोलती है, यानी लोगों की आत्माएं लोक संस्कृति के माध्यम से बोलती है, वो एक राय होकर उस संस्कृति को अपनाते हैं। तो आमतौर पे हम देखते हैं कि हो सकता है एक गांव की संस्कृति है वो दूसरे गांव में नहीं मिलती है। जैसे गांव के भोमिया जी होते हैं, उनकी कुछ विशिष्टताएं होती है, उनके पूजा पाठ का तरीका अलग होता है, तो वो क्या हो जाएगा, वो उस गांव की लोक संस्कृति हो जाएगी। या कुछ ऐसे छोटे-छोटे मंदिर होते हैं जो उस गांव में पूजे जाते हैं, तो वो क्या होगा, लोक संस्कृति होगा। लोक यानी जनता, सामान्य जन, छोटे-छोटे समूह में रहने वाले, संस्कृति यानी उनकी संस्कृति। ऑस्कर लेविस ने लोक संस्कृति, सॉरी रेडफील्ड ने लोक संस्कृति के निर्माण के तीन तत्व बताए। कितने तत्व बताए? तीन तत्व बताए हैं। लोक ज्ञान यानी लोगों का जो सामान्य ज्ञान है उससे लोक संस्कृति बनती है। तो उनका ज्ञान है कोई ऐसा नहीं है कि बहुत प्रमाणिक होगा या अव्वल दर्जे का होगा, उनका ज्ञान होता है वो उनके तक ही सीमित होता है। दूसरा लोक मनोरंजन, तो लोक मनोरंजन से जो स्थानीय गांव के जो खेल होते हैं या लोक मनोरंजन के लिए कुछ जो भी वो करते हैं जैसे विवाह शादी में भी छोटे छोटे कुछ प्रकार की संस्कृति या कुछ प्रोग्राम किए जाते हैं, तो वो सब लोक संस्कृति में शामिल किए जा सकते हैं। और लोक रीतियाँ, सामान्य जनता की रीतियाँ जिनसे वो व्यवहार करते हैं, इन सबसे मिलकर लोक संस्कृति का निर्माण होता है। अगर हम इसके मूल्यांकन की बात करें तो ऑस्कर लेविस ने इसे उपयुक्त अवधारणा नहीं माना है, यानी इसकी आलोचना की है कि लोक संस्कृति नाम की कुछ अलग से संस्कृति नहीं होती है। फोस्टर के अनुसार कि रेडफील्ड ने एक विशेषता बताई थी अकेलेपन की, कि लोक संस्कृति है वो अकेलेपन की, यानी एक समूह में ही वो होती है, या अकेले जब होते हैं तब वो लोक संस्कृति को मानते हैं। तो फोस्टर ने कहा कि लोक संस्कृति में अकेलापन नहीं पाया जाता है। Folk culture, आजकल हम देखते हैं ना लोकगीत, यानी जो गीत है वो केवल एक क्षेत्र विशेष में सुने जाते हैं। जैसे राजस्थान में मारवाड़ी गीत है, इधर अगर हम अलवर की साइड जाते हैं तो मीणाओं की जो मीणा जनजाति है उनके गीत है। या क्षेत्र विशेष में जैसे जिस एरिया में मैं रहता हूँ, हमारे दो जिलों में ही कुछ समानताएं हैं, बाकी बाहर जाएंगे तो जो भाषा और बोली है या कुछ बदल जाती है। तो यानी संस्कृति है वो बदल जाती है, क्योंकि भाषा भी एक संस्कृति का ही एक पार्ट है। तो इस प्रकार से लोक संस्कृति है वो प्रत्येक जगह पाई जाती है, सभी समाजों में पाई जाती है और धीरे धीरे इनमें भी परिवर्तन होता रहता है। जैसे कि रेडफील्ड ने कहा था कि इनमें परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन इनमें भी परिवर्तन होता है। तो ये दुनिया के सभी देशों में, सभी क्षेत्रों में लोक संस्कृति है वो पाई जाती है। इनका स्वरूप छोटा होता है, अलिखित होती है, परंपरागत होती है। इनमें कोई ज़रूरी नहीं है कि तार्किकता हो, यानी जो लघु समुदाय की विशेषताएं थी वो इसमें शामिल होती है। तो अब हम चर्चा करते हैं दूसरी एक अवधारणा है गुट समाज की। तो देखो, गुट समाज की अवधारणा है वो ऑस्कर लेविस ने प्रस्तुत की थी। थोड़ा सा दो तीन चीज़ों का हमें ध्यान रखना पड़ता है कि जब हम कहते हैं कि अवधारणा किसने दी, अवधारणा के रूप में प्रयोग करना और एक उस शब्द का प्रयोग करना दोनों अलग अलग बातें होती है। तो गुट समाज का सर्वप्रथम प्रयोग आर बर्थ ने, किसने किया? आर बर्थ ने introduction to function in India and overseas Indian society उन्नीस सौ सत्तावन में किया। तो गुट समाज का पहली बार या ग्रामीण गुट, गुट समाज से तात्पर्य है कि गांवों के अंदर जो गुट होते हैं उनसे, तो इसका प्रयोग है वो आर बर्थ फर्थ ने किया था। तो ये तो पहला प्रयोग हो गया, लेकिन इसका मतलब ये है नहीं है कि इन्होंने ये अवधारणा प्रस्तुत की। अवधारणा के रूप में प्रस्तुत करना अलग बात है, उसको पहली बार प्रयोग में लेना अलग बात है।
तो ऑस्कर लेविस ने रामपुर गांव के अध्ययन में, जिनकी पुस्तक थी इस गांव के आधार पर इन्होंने लिखी थी village life in northern India, उन्नीस सौ अट्ठावन में ये पुस्तक लिखी थी। इसमें उन्होंने छोटे छोटे ग्रामीण समूहों, छोटे छोटे ग्रामीण समूहों जिनको वो कहते हैं धड़, फैक्शन, तो फैक्शन है वो धड़ का या ग्रामीण गुटों का वास्तविक अंग्रेजी अनुवाद है। तो छोटे छोटे ग्रामीण समूहों में छोटे छोटे धड़ होते हैं, गुट होते हैं, तो उनमें आपस में क्या होता है, संघर्ष है वो चलता रहता है। तो उसे ही ऑस्कर लेविस ने गुट समाज या ग्रामीण गुट कहा है। फैक्शन का अर्थ होता है कि ऐसे विरोधी समूहों से है जो अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए एक दूसरे से संघर्ष करते हैं। और चुनावी राजनीति के अंदर ये गुट है वो काफ़ी प्रभावी हो गए हैं। और जब भी इलेक्शन होते हैं तो आप अगर गांव से रहते हैं तो अच्छी तरह से जानते होंगे कि गुट होता है या जो गांव के पंचायतों के जो चुनाव होते हैं उसमें गांव है वो दो तीन गुटों में विभाजित हो सकता है। ज़रूरी नहीं कि दो ही गुट हो, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो जाते हैं, पांच भी गुट हो जाते हैं। तो वो एक दूसरे को हराने के लिए बड़े होते हैं। और पश्चिम बंगाल में आजकल इन गुटों की वजह से बहुत ज़्यादा हिंसक चुनाव वहाँ पर होते हैं और प्रत्येक चुनाव में इन गुटों में हिंसा होती है और लोग हैं वो मारे जाते हैं। तो धड़ यानी ग्रामीण गुट, फैक्शन। गुट का अगर हम बात करें कि विशेषता क्या है तो गुट का आकार छोटा होता है, ये सार्वभौमिक होते हैं, सभी में होती है ये। जैसे ही अगर किसी गांव में दो धर्मों के लोग रहते हैं तो धर्म के नाम पे गुट बन जाएंगे, विभिन्न जातियों के लोग रहते हैं तो विभिन्न जातियों के गुट बन जाएंगे, अगर एक ही जाति के लोग रहते हैं तो एक ही जाति में कई गुट बन जाएंगे। तो ये सार्वभौमिक प्रक्रिया है। ये इनकी सदस्यता होती है वो ऐच्छिक होती है, यानी हम चाहे तो किसी गुट में शामिल हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। इनके उद्देश्य समान होते हैं एवं सामान्य होते हैं। इनका निर्माण विशिष्ट परिस्थितियों में होता है। गुट ऐसे नहीं है कि जानबूझकर निर्मित किए जाते हैं, कुछ ऐसी बातें हो जाती है गांव के अंदर। जैसे कि अभी पश्चिम उत्तर प्रदेश में दो हज़ार चौदह की बात है, जब दंगे हुए थे तो धर्म के नाम पे गांव के अंदर गुट बन गए थे। और इसी प्रकार से जब अब किसान आंदोलन चला था तो तब गांव गांव में गुट वो बन गए थे। तो ये परिस्थितियां हैं वो विशिष्ट होती है। जैसे ही गुट बने थे 2014 से पता नहीं 19 की बात है, बने थे, बाद में परिस्थितियां चेंज होगी तो जो विरोधी गुट थे वो क्या हो गए, एक साथ हो गए। ये जैसे कि इलेक्शन में हम देखते हैं ना, राजनीतिक दल होते हैं वो एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ते हैं और बाद में वो एक हो जाते हैं, तीसरे के खिलाफ हो जाते हैं। तो वो जैसे कि अभी बिहार के अंदर हुआ है, तो वहाँ अलग अलग थे, अब गुट अलग बन गए, बीजेपी का अलग हो गया, दो दलों का अलग हो गया। तो यानी गुट है वो विशिष्ट परिस्थितियों में बनते हैं और जैसे ही परिस्थितियां बदल जाती है नए गुट बन जाते हैं। ऑस्कर लेविस ने गुट स्थायित्व के लिए तीन बातें हैं वो बताई है, तीन अनिवार्य तत्व उन्होंने माना है कि संगठन, कि अगर संगठन मजबूत होगा वो आत्मनिर्भर होंगे, यानी अपने गुट के जो सदस्य हैं उनकी आवश्यकताओं की वो पूर्ति करते रहेंगे। अगर वो दूसरे पर निर्भर हो गए तो फिर गुट है वो टूट जाएगा, गुट में दरार पड़ जाएगी। और तीसरा उन्होंने कहा है कि आर्थिक संपन्नता, आर्थिक संपन्नता का उनका अर्थ भी आत्मनिर्भरता से है। तो अगर ये तीनों चीज़ किसी गुट के अंदर है तो वो गुट है वो ज़्यादा स्थायी रहता है। अब इन गुटों का निर्माण कैसे होता है, इसके लिए ऑस्कर लेविस ने कुल छह आधार बताए हैं। कितने आधार बताए हैं? छह आधार बताए हैं गुट निर्माण के। नंबर एक, भूमि उत्तराधिकार से संबंधित विवाद, गोद लेना, तो सभी जगह से शायद ये विवाद नहीं होंगे, रामपुर गांव में होंगे तो उस कारण से इन्होंने ये छह बातें हैं, छह आधार बताए हैं। तो गोद उत्तराधिकार, सॉरी भूमि उत्तराधिकार अधिनियम, गोद लेना, सिंचाई, मकान या संपत्ति से संबंधित कोई विवाद, यौन संबंधी कोई अपराध हो जाता है, जैसे कि मुझे याद आ रहा है कि यूपी के अंदर इस प्रकार के दो समुदायों के अंदर एक समुदाय ने किसी दूसरे समुदाय की लड़कियों को छेड़ लिया था और उसी से वो दंगे बाद में भड़क गए थे। तो यौन संबंधी अपराध है, उनसे भी गुट है वो बन जाते हैं। हिंसा या हिंसक आपस में झगड़ा हो जाता है, या फिर अंतर्जातीय विवाद है, तो अंतर्जातीय विवाद है वो मुख्य रूप से गुट निर्माण के कार्य में योगदान देता है। तो छह आधारों का वर्णन है वो लेविस ने किया। इन गुटों के अंदर संबंध है वो दो प्रकार के पाए जाते हैं। एक होते हैं कि एक गुट के आंतरिक गुट के संबंध, यानी एक गुट के जो लोग होते हैं उनके बीच में किस प्रकार के संबंध पाए जाते हैं, और दूसरा है अंतर गुट संबंध, यानी जो दो भिन्न भिन्न गुट हैं या दो से अधिक गुट हैं उनके बीच में आपसी संबंध है वो पाए जाते हैं। जैसे ही कि गांव के अंदर कोई विपत्ता आ जाती है, आफत, प्राकृतिक आपदा आ गई, तो फिर वो गुट मिल जाते हैं, उनमें आपसी संबंध है वो स्थापित हो जाते हैं। तो दो प्रकार के संबंध इनके अंदर पाए जाते हैं। और ऐसी दुबे ने कहा था कि भारत में प्रबल जाति, अभी चर्चा करेंगे प्रबल जाति की, प्रबल जाति नहीं बल्कि प्रबल गुट होते हैं।
तो इन गुटों का निर्माण क्यों होता है? क्या भारत एक गुट समाज है? क्या भारत एक गुट समाज है? तो भारत में गुटों का जो निर्माण है वो ग्रामीण अभिजात वर्ग के लोग कर लेते हैं, वो अपना अस्तित्व है। अभिजात वर्ग के अंदर जो जमींदार होते हैं, साहूकार होते हैं या कुछ और इस प्रकार के लोग आ सकते हैं, अपना अस्तित्व है बनाए रखने के लिए गुटों का निर्माण करते हैं। या एक जाति जिनकी संख्या बहुत होती है तो वो अपना प्रभुत्व बनाए रखने के लिए गुटों का निर्माण करती है। दूसरी तरफ जो निम्न जातियां बटाईदार श्रमिक है वो क्या है कि शोषण से मुक्ति पाने के लिए, दूसरी तरफ जो साधनहीन जो लोग हैं वो सुरक्षा पाने के लिए गुटों का निर्माण करते हैं। तो अभिजात वर्ग अपना अस्तित्व और प्रभुत्व बनाए रखने के लिए गुटों का निर्माण करता है और निम्न जातियों का या श्रमिकों का शोषण करता है, यानी उनको कम मजदूरी वगैरह देता है। दूसरी तरफ निम्न जातियां बटाईदार है, ये श्रमिक शोषण से सुरक्षा पाने के लिए गुटों का निर्माण करते हैं। अब ये जरूरी नहीं है कि एक गट जाति का एक ही गुट हो, तो एक जाति में कई गुट हो सकते हैं या एक गुट में कई जातियां हो सकती है। इस आधार पे कहा जा सकता है कि भारत एक गुट समाज है और समय समय पर इन गुटों का निर्माण है वो क्या है, होता रहता है, इनमें परिवर्तन होता रहता है। और ये मुख्य रूप से चुनावों के समय अधिक प्रभावी होते हैं, लगभग सभी जगह ये भारत के अंदर है। अब आगे है प्रबल जाति या Prabhu jati. देखो, प्रबल जाति की अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग एम एन श्रीनिवास ने किया, इस बात में कोई शक नहीं है। तो इनकी एक पुस्तक है, लेख है, दो लेखों में इन्होंने प्रबल जाति का वर्णन किया है। एक है social structure of a Mysore village 1951 में, social structure of a Mysore village, यानी मैसूर विलेज का मतलब होता है कि रामपुरा गांव का जो अध्ययन था उसकी सामाजिक संरचना कैसी है। तो इसमें उन्नीस सौ इक्यावन में इन्होंने प्रबल जाति का वर्णन किया था। उसके बाद उन्होंने the dominant class in Rampura में एक लेख लिखा था जो पूरा का पूरा प्रबल जाति पर आधारित है। तो एम एन श्रीनिवास के अनुसार क्या है परिभाषा इसकी, ये सबसे परिभाषा महत्वपूर्ण है। वैसे प्रबल जाति क्या होती है कि किसी क्षेत्र विशेष में, क्या है, किसी क्षेत्र विशेष में या गांव में एक अधिक जातियां, एक से अधिक जातियां में से किसी एक जाति का प्रभुत्व होता है तो उसे एम एन श्रीनिवास ने क्या कहा है, प्रबल जाति कहा है।
तो उन्होंने इंडियाज विलेज में लिखा है कि प्रबल जाति वह होती है, देखो ये परिभाषा सबसे महत्वपूर्ण है, प्रबल जाति वह होती है जो किसी क्षेत्र विशेष में जनसंख्या में अधिक होती है, यानी जनसंख्या जिसकी अधिक होगी वो प्रबल जाति हो सकती है। अधिकांश भूमि पर उनका स्वामित्व होता है, यानी आर्थिक रूप से ये क्या होती है, संपन्न होती है। तो एक जनसंख्या बाहुल्य, जनसंख्या बाहुल्य नंबर एक। नंबर दो, भूमि पर स्वामित्व, यानी आर्थिक रूप से संपन्न होनी चाहिए। गांव में भूमि तो आर्थिक गतिविधियों का प्रमुख होता है। राजनीतिक और सामाजिक रूप से उच्च स्थान रखते हैं, राजनीतिक और सामाजिक रूप से उच्च स्थान रखते हैं। तो चार विशेषताएं हो गई है इनकी कि जनसंख्या अधिक, आर्थिक प्रभुत्व या भूमि पर स्वामित्व है, राजनीतिक रूप से, क्योंकि राजनीति अगर जनसंख्या अधिक होगी तो लोकतंत्र को जनसंख्या तंत्र भी कह सकते हैं, तो राजनीतिक स्थिति तो अच्छी प्राप्त हो जाती है और सामाजिक रूप से भी उच्च होना चाहिए, ये एम एन श्रीनिवास ने कहा है। तो जब रामपुरा गांव का अध्ययन किया था तो वहाँ की प्रबल जाति क्या है, ओक्कालिंगा। ओक्कालिंगा Prabhu jati है रामपुरा गांव की। इस गांव में 1523 परिवार हैं कुल, और उनमें से 735 परिवार इस जाति के हैं। किसके? ओक्कालिंगा के। इसके अलावा और बहुत सारी प्रबल जातियां हैं, जैसे कि अलग-अलग आंद्रे बितेई ने बताई थी ब्राह्मण, वहाँ की प्रबल जाति थी। ऑस्कर लेविस ने रामपुर गांव में जाट को प्रबल जाति माना है, और बी आर चौहान ने, बृजराज चौहान ने राणावतों की सादड़ी, और के एल शर्मा ने the six village of Rajasthan में राजपूत, राजपूतों को प्रबल जाति के रूप में बताया है। और इनके अलावा कर्नाटक के अंदर रेड्डी और कामा प्रबल जाति है, किसने बताई थी मुझे अभी याद नहीं आ रहा है उनके थिंकर्स का। तो इस प्रकार से प्रत्येक क्षेत्र के अंदर, भारत के अंदर, चाहे उत्तरी राज्य भारत है या दक्षिण भारत, सब में प्रबल जातियाँ होती है। तो संख्या, जनसंख्या अधिक होगी, क्या क्या विशेषताएं होगी, जनसंख्या अधिक होगी। दो नंबर संसाधनों पर अधिकार होगा, राजनीतिक प्रभुत्व होगा। चार नंबर उच्च अनुष्ठानिक परिस्थिति यानी सामाजिक रूप से उच्च जो जातीय संस्करण है उनमें उच्च स्थान होना चाहिए। राम उन्होंने कहा था कि मुझे निम्न जातियों में से कोई भी प्रबल जाति नहीं मिली। बाद में कुछ ऐसे शोध हुए हुए हैं, रिसर्च हुई जिसमें निम्न जाति भी संख्या बल के आधार पर प्रबल जाति बन सकती है, लेकिन एम एन श्रीनिवास ने ऐसा नहीं कहा। बाद में उन्होंने दो चीज़ें और जोड़ी थी, बाद में ये दो चीज़ें जोड़ी थी, कौन कौन सी? शिक्षा एवं प्रशासनिक स्थिति। जैसे जैसे इन्होंने अध्ययन किया तो बाद में उनको लगा कि शिक्षा और प्रशासनिक स्थिति से भी प्रबल जाति है वो बन सकती है, लेकिन पहले ये चार ही दिए थे परिभाषा में, बाद में ये जो दो जोड़े हैं। एस सी दुबे ने इसकी आलोचना करते हुए कहा है कि संख्या बल जरूरी नहीं है, जो कम संख्या के लोग होते हैं और अधिक ताकतवर होते हैं वो भी प्रबल जाति बन सकते हैं। अधिक संख्या के लोग अपनी जाति के प्रति जागरूक नहीं है तो वो प्रबल जाति का स्थान है वो प्राप्त नहीं लेगी। और एस सी दुबे ने साथ में कहा कि प्रबल जाति नहीं बल्कि प्रबल व्यक्ति होता है। राय बर्मन ने क्या कहा कि प्रबल समुदाय होता है। जी एफ बेली ने कहा कि निम्न एवं अस्पृश्य जातियों ने भी प्रबल जाति की अवधारणा को चुनौती दी है। तो ये प्रमुख अवधारणाएं थी। मैं संक्षिप्त में दो सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रियाएं हैं, पश्चिमीकरण और लौकिकीकरण। इन पे एक एक मिनट चर्चा कर लेता हूँ। इनके वीडियोज़ मैं पहले से ही बना चुका हूँ और डिटेल में पढ़ना है तो आप वहाँ जा सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक आपको मिल जाएगा। तो ये सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया है। तो सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रियाओं को हम दो भागों में बांटते हैं, पश्चिमीकरण एवं सॉरी एक सांस्कृतिक परिवर्तन और एक संरचनात्मक परिवर्तन। तो ये पश्चिमीकरण और लौकिकीकरण दोनों सांस्कृतिक परिवर्तन की प्रक्रिया है। पश्चिमीकरण नैतिक नैतिक रूप से तटस्थ होती है, मूल्य तटस्थ होती है, औपनिवेशिक शासनकाल में है। अब इसमें से जो प्रश्न आ सकते हैं, जो पूछे जा सकते हैं, इन्होंने परिभाषा से पूछे जा सकते हैं। श्रीनिवास ने कहा कि ब्रिटिश शासन के लगभग 150 वर्षों के परिणाम स्वरूप भारतीय संस्कृति में जो परिवर्तन आए, जैसे कि प्रौद्योगिकी, संस्था, विचारधारा, मूल्य, इनको पश्चिमीकरण कहते हैं। तो यहाँ 150 वर्षों का जिक्र किया है, यहाँ महत्वपूर्ण है। ये नैतिक रूप से तटस्थ, मानवतावाद, धर्मनिरपेक्षता, समानता, तार्किकता पर आधारित संकुचित अवधारणा। संकुचित इसलिए कहा गया है क्योंकि ये केवल ब्रिटिश प्रभावों का वर्णन करती है, दुनिया के अन्य देशों का प्रभाव भी भारत पर पड़ा है, लेकिन ये उसका वर्णन नहीं करती है। एक है लौकिकीकरण या धर्मनिरपेक्षीकरण। तो लौकिकीकरण वह सामाजिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा अलौकिक धार्मिक एवं प्रथागत व्यवहारों में धीरे धीरे तार्किकता का समावेश होता है, यानी लौकिकीकरण। इस लोक की एक होता है अलौकिक, अलौकिक मतलब धार्मिक आधार पर चीज़ों की व्याख्या करना, उस लोक, इस लोक से परे, और लौकिक होती है इस लोक के अंदर। तो आजकल धीरे धीरे क्या होता है कि अलौकिक यानी देवी देवताओं पर विश्वास कम हो रहे हैं, लोग भौतिकतावादी जी रहे हैं, धार्मिकता या प्रथागत व्यवहार है उनमें कमी आती जा रही है और धीरे धीरे तार्किकता का समावेश होता है। तो एम एन श्रीनिवास ने कहा कि धार्मिकता में कमी आना, तार्किक चिंतन में वृद्धि होना, समाज में राजनीतिक, सांस्कृतिक एवं कानूनी पहलुओं में विभेदीकरण, ये तीन विशेषताएं और बताई इन्होंने, राजनीतिक, सांस्कृतिक और कानूनी पहलुओं में विभेदीकरण लौकिकीकरण कहलाता है। इससे एल इस लौकिकता में, यही लौकिकता में विश्वास बढ़ता है और अलौकिक आस्था या चिंतन में कमी आती है। तर्कयुक्त युक्त चिंतन, स्वतंत्रता विचारों की, धर्म की अपेक्षा विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं वैज्ञानिक सिद्धांतों को अपनाया जाता है और परिवर्तन को तीव्रता से अपनाया जाता है। तो ये लौकिकीकरण की विशेषताएं थी। अगली वीडियो में हम सार्वभौमिकरण एवं स्थानीयकरण, लघु एवं वृहद परंपरा, इन दोनों को एक साथ लेंगे और उसके बाद हमारा ये ग्रामीण समाजशास्त्र का टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। आपने इतने प्रेम से सुना, इसलिए आप सभी का दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद।